हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. आपको पता है दोस्तों कि TGT PGT भर्ती संबंधित सभी लेटेस्ट जानकारियां आपको इस चैनल के माध्यम से दी जाती हैं। जो भी जानकारी आपके लिए यूजफुल होती है, जो भी आपके डाउट होते हैं, जो भी आपके कमेंट्स होते हैं, सबका जवाब एक एक करके यहाँ पर दिया जाता है। तो आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा। आज की दोस्तों कुछ महत्वपूर्ण अपडेट TGT PGT संबंधित यहाँ पर आ गई हैं और एक एक करके हम लोग उसे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे तदर्थ शिक्षकों के बारे में। दोस्तों, तदर्थ शिक्षकों की कहानी अब खत्म होने जा रही है। 15 जून के डेट में देख सकते हैं कि ये नोटिस जारी हुआ है। आज ही का ये नोटिस है और इसमें बताया गया है कि जो तदर्थ शिक्षक हैं उनको अब वेतन नहीं दिया जाएगा। ऐसे तदर्थ शिक्षक जो TGT PGT 2021 परीक्षा में असफल हो गए या प्रतिभाग नहीं किए, राजकोष से अब ये वेतन पाने के योग्य नहीं हैं और इसके लिए यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की वो लाइन्स लिखी गई हैं जिसके तहत इनका वेतन रोक दिया गया है। संजय सिंह वाला मामला आपको पता ही होगा। तो माननीय सर्वोच्च न्यायालय का आदेश आया था 26/8/2020 को और इसकी कुछ लाइनें यहाँ पर लिखी गई हैं। जिला विद्यालय निरीक्षक बहराइच द्वारा नोटिस जारी किया गया है और अब यही होने वाला है सभी जिलों में। युवा मंच हमेशा से तदर्थ शिक्षकों का मुद्दा उठाता रहा है और अब इन अभ्यर्थियों की मांग ये है कि इन 22,000 तदर्थ शिक्षकों की सीटों को नए विज्ञापन में जोड़ा जाए। अभी कल ही चयन बोर्ड पर धरना था और चयन बोर्ड के उप सचिव श्री नवल किशोर जी ने ये क्लियर किया कि पदों की संख्या को हम नहीं बढ़ा सकते और तदर्थ शिक्षकों पर फैसला शासन को ही फाइनली लेना है। उन पदों का यदि अधियाचन प्राप्त होता है हमें तो जाकर ये सीटें विज्ञापन में जुड़ पाएंगी। तो चयन बोर्ड के हाथ में अब कुछ खास बचा नहीं है। इसी वजह से अभ्यर्थियों ने ये डिसाइड किया है कि 20 जून को लखनऊ के इको गार्डन में एक बहुत बड़ा धरना प्रदर्शन होगा और सरकार से ये मांग की जाएगी कि तदर्थ शिक्षकों के पदों को 2022 वाले विज्ञापन में जोड़ दिया जाए। चूँकि इस विज्ञापन में पदों की संख्या भी काफ़ी कम है, बहुत सारे विषयों में जो कैटेगरी की सीटें हैं वो शून्य हैं और इसी वजह से इसी विज्ञापन में तदर्थ शिक्षकों की सीटों को जोड़ने की मांग की जा रही है। यदि आपका धरना सफल हुआ और आपकी बात सरकार तक पहुंची तो हो सकता है इस बार के विज्ञापन में पदों की संख्या बढ़ जाए। वैसे तदर्थ शिक्षकों की सेवा तो अब समाप्त होनी ही है, यदि इस बार नहीं जुड़ा तो हो सकता है आगे चलकर यह जुड़े, लेकिन इसके लिए भी कोशिश करनी होगी। और यदि इस बार के विज्ञापन में ही ये जुड़ जाता है तो बहुत सारे बेरोजगारों को नौकरी मिल सकेगी। इसी के साथ साथ बहुत सारे छात्र ये पूछ रहे थे कि क्या एकल विषय का कॉम्बिनेशन TGT PGT में मान्य होता है? तो दोस्तों बिल्कुल मान्य होता है एकल विषय का कॉम्बिनेशन, लेकिन जो एकल विषय का रिजल्ट है वो फॉर्म भरने की लास्ट डेट के पहले पहले आ जाना चाहिए। और इस संबंध में दोस्तों एक अच्छी अपडेट भी निकल कर आ रही है। सीएम ऑफिस से यहाँ पर ट्वीट किया गया है यूपी बोर्ड रिजल्ट के संबंध में। तो जो अभ्यर्थी सिंगल विषय से कॉम्बिनेशन बनाने के लिए इस बार यूपी बोर्ड की परीक्षा दिए थे, यदि उनका रिजल्ट तीन जुलाई के पहले पहले आ जाता है, चूँकि तीन जुलाई ही रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट है, तो उससे पहले यदि रिजल्ट आ जाता है तो आप आराम से आवेदन कर पाएंगे। और आज सीएम की तरफ से ट्वीट किया गया है कि उत्तर प्रदेश बोर्ड परीक्षार्थियों को अपनी परीक्षा परिणाम की प्रतीक्षा होगी और ऐसे में बोर्ड परीक्षाओं का परिणाम समय पर जारी कर दिया जाए। तो ऐसा माना जा रहा है कि बहुत ही जल्द अब यूपी बोर्ड का रिजल्ट आ जाएगा। अभी आज पंद्रह जून है, तो अगले चार पाँच दिनों के भीतर भीतर रिजल्ट आने की पूरी पूरी संभावना है और तीन जुलाई के पहले पहले तो ये आ ही जाएगा। जैसे रिजल्ट आ जाता है आप आवेदन कर लीजिएगा। वहीं पर कुछ छात्र ये पूछ रहे थे कि क्या नोटिफिकेशन आने के बाद यदि हमारा रिजल्ट आता है तो हम वैलिड होंगे? बिल्कुल आप वैलिड होंगे। नोटिफिकेशन में ये साफ साफ लिखा गया है कि रजिस्ट्रेशन की जो अंतिम तिथि है उस दिन तक आप सभी अर्हताओं को धारण करते हों। तो यूपी बोर्ड के संबंध में देख सकते हैं कि रिजल्ट जल्द आ जाएगा और यदि आप कॉम्बिनेशन बनाने के लिए पेपर दिए हैं तो आप एलिजिबल रहेंगे। प्राविधिक कला से जिनका इंटरमीडिएट इस बार है वो टीजीटी आर्ट्स से आवेदन कर पाएंगे, तो आप लोग टेंशन मत लीजिए। साथ ही साथ बहुत सारे अभ्यर्थी जिनका बीए में सिर्फ हिंदी था और इंटर में उन्होंने संस्कृत से एक पेपर दिया है टीजीटी हिंदी का सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बनाने के लिए, तो आप भी एलिजिबल रहेंगे। साथ ही साथ जिनका ग्रेजुएशन का रिजल्ट अभी रुका हुआ है, पीजी का रिजल्ट रुका हुआ है, अपीयरिंग में अलाउ नहीं है फॉर्म भरने का, यदि आपका रिजल्ट फॉर्म भरने की लास्ट डेट के पहले आ जाता है और यदि आपका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन है उस विषय के लिए तो आप भी एलिजिबल रहेंगे। और यूपी बोर्ड के अभ्यर्थियों को तो अपने रिजल्ट का इंतज़ार है ही, तो आपके भी रिज़ल्ट का जो इंतज़ार है वो जल्द ही समाप्त होगा। एक सप्ताह के भीतर भीतर रिज़ल्ट आने की पूरी पूरी संभावना है। ये था दोस्तों आज के वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण अपडेट। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.